नमस्कार में तोरों सौटकट इंडिया नीज चैनल पर आपका बहुत-बहुत सवाकत है आज हम बात करने जा रहे हैं यस बैंक के फॉल के बारे में जो आज फॉल हुआ है वह आप देखी चुके हैं कितनी बुरी देखी इसे फॉल हुआ है इसका एक में कारण है यस बैंक क आने के कारण आता है तो इसके लिए फॉल्व औन ला जाएगा तो उसमें क्या होता है कि जब मार्केट में पैसे की कम्यों होती है तब इस चीजों को लाया जाता है और हाला कि आप सभी को पता है यह स्वेंगे कितनी सारी गड़ बढ़िया है तो इसी वज़ाय से इस public offering को क्या सकते हैं लाया गया है ठीक है और इसके नदर जो main detail है वो आपकी screen पर है और आपको जो main detail में आगर आप चाहते हैं इस information को देखना तो इस video को pause करके देख सकते है बाकी मैं आपको main detail इसके बारे में बता देता हूँ तो main detail है इसका public offering होगा एपी होगा वो release हो रहा है 15 जुलाई से 17 जुलाई यानि कि अभी दो दिन बाद ही आएगा आज 13 तरह के 14 15 15 और 16 17 यानि कि दो दिन में आपको इसको buy कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो ठीक है और इसका public offering IPO price लिखा है नोने हला कि लेकिन ये फियो तो IPO price इसका है 12 से 13 यानि कि आप 13 यानि कि आप 13 यानि कि आप लगाएं तो यानि कि आप 13 यानि कि आप लगाएंगे तो वह public offering में lower band और अपर बेंड काया है उस तरीके से और इसका जो lot है वो है 1000 stocks यानि कि आपको 13,000 रूपीस लगाना पड़ेंगे अगर आप चाहेंगे इस IPO में लगाना और इसमें में कारण यही है कि अभी पैसे की बहुत crunch है इनके पास liquidity की बहुत कमी है और मैं कहता हूं मेरे पास भी लगवग 5-6 महीने तक I am not receive any call from the yes bank किसी ने भी call नहीं किया मेरे को yes bank से कि आप loan ले invest किया हुआ है already आप जैसा की देख सकते है number of shares यह मैं किल्टी किनके नहीं बता रहा हूं लेकिन आप समझ लीजिए यह 100% है I think 12 crore में भी और ज्यादा है I am not counting it right now तो आपको percentage से बताता हूं promoters का सिर्फ एक percent एक दिसमलब 32% है जब किसी भी company में promoters कम होते हैं तो उस stock को ज institution वह भी बहुत कम है 1.86% है और NB banks mutual funds जो mutual funds है उसका भी बहुत कम है mutual funds का investment 0.56 है others 14.78% है journal public जो अपने लोगों ने करा रहा है वो 12% है ठीठ ठाक है लेकिन हां इसमें सबसे ज्यादा investment है financial institutions का जिसको आप कर सकते हैं 68% जो बहुत ही important है इसका main कारण है कि इसमें जिन लोग ने invest किया है वो जाता डूसरे banks है जैसा कि SPI bank ने HDFC bank ने ICICI bank ने तो इन सभी bank को ने इसमें invest किया हुआ है तो इस तरह यहां से इसको माना जाता है it will be little bit secure because right now बहुत से लोगों ने इसमें already invest किया हुआ है लेकिन इसमें एक एक point है जो point यह है कि इन जो financial institution ने buy किया था वो 10 रुपे की price पर buy किया था क्योंकि आपने पहले सोना होगा कि 10 रुपे pricing पर यह release किया था उस time पे सिर्फ financial institution को allow किया था कि आप 10 रुपे पर buy कर सकते हैं तो already इन लोगों तो फायदा होई रहा है क्योंकि अभी 22 रुपे चब रहा है हाला कि अभी 25-25 भी गया था लेकिन इन लोगों ने 10 रुपे पर खरीदा है तो हमने भी का था कि retail investor को भी थोड़ कि कह सकते हैं कि 12 रुपे 13 रुपे लेकिन जिन्हों ने already इसमें इन्वेस्ट किये हुआ है उनके लिए बहुत बड़ा नुक्सान की तरीकिता है यह आधा हो गया है प्राइस तो एक बहुत बड़ा चिंता का विशा है लेकिन ठीक है अभी 12 रुपे या 13 रुपे है उसके लिए हम बात करेंगे हम उनको इसको खरीदना चाहिए क्या नहीं खरीदना चाहिए में इसके बारे में आपको अड़ वाला वाला हुँ या इसमें मैं बहुत ही स्मॉल आमाउंट कै सकते हैं 13,000 रुपे एक लौट बहुत ही जैशे कि मैं बता है कि एक share का price 13 रुपए है और 1000 का एक lot है तो 13,000 रुपए आपको लगाना पड़ सकते हैं और इसको मैं चाहता हूँ कि मेरा ये plan है पांस से दस साल के लिए इसको hold करनेगा उसके बाद देखेंगे कि क्या होता है अगर इससे पहले ही अगर कुछ अच्छा price आ गया तो अच्छी बात है क्योंकि ये bank ठी ठाक बैंक ही है yes bank एक 4th number का सबसे बड़ा bank है ठीक है और काफी सारे bankों ने इसमें investment किया हुआ है तो कह सकते हैं कि ठोड़ा little bit secure bank ठीक है तो अभी लेकिन इसमें बहुत बड़ा गड़वट धाला यह हो रहा है कि बार बार इसके price up and down up and down हला कि इसका price 6 रुपे भी गया था तो अभी और भी लोग डर रहे होंगे क्योंकि कुछ लोगों का कहना है कि FPO is like a fair price offering हाला कि इसका नाम follow up price offering है लेकिन कुछ लोग इसको क्या रहे हैं कि जो इसने सच्चा ही बता दी है bank खुद ही बोल रहा है कि 12-13 रुपे में आप खरीद लीजिए तो इसका मतलब यह है कि इसकी fair price यह है लेकिन यह देखने वाली बात होगी आज से 5-10 साल बाद अगर यह bank बापस से ओभर आता है क्योंकि इस bank में काफी सारे bankों ने invest किया है तो मुझे नहीं लगता यह bank आप डूड़ेगा लेकिन हाँ इसमें चिंता की विसाय जरूर है तो इसमें कम से कम लगाएं यह तो मेरा सला नहीं है मैं अपने वारे में बजा रहा हूं मैं कम से कम लगाऊंगा 13,000 से ज्यादा बिल्कुल भी नहीं और अगर आपको बहुत ही ज्यादा अभी money की जरूरत है तो बिल्कुल भी इसको invest न कितने lot अपन बाया कर सकते हैं इसमें 15 lot एक minimum है 15 maximum है तो एक लाग पिंचने हाई जार तक आप maximum है इसमें इनवेस्ट कर सकते हैं अभी FPU में लेकिन मैं गोही कहना चाहूंगा कि मैं तो यह की lot में कर रहा हूं इसलिए मैं ज्यादा सूचे इसमें कम से कम invest करें और आगर आ क्योंकि इसका प्राइज अभी और डाउन या आपको या कुछ भी हो सकता है अभी कह नहीं सकते है तो इस तरह से मैं स्पीडियो का अंत करने से पर हाँ एक चीज और इसको कैसे बाए कर सकते हैं उसके बार में आपको बता रहा हूं इसको आप डारेक्ट जिरोधा से हीरा जहांगा यहां पर आपका प्रोफाइल देखेगा तो कृफाइल की जीए और प्रोफाइल के साथ आपको देखना आई भी वहां से बाइजते हैं वहा समय वुगतविंदा बाइए और इसमें मैं एक और एडवाइज तो नहीं दूँगा लेकिन आपको बताना चाहूंगा कि इसमें SBI भी इन्वेस्ट करने वाला है इस IPO में 1760 करोर रुपए एक बहुत ही बड़ी रखम है जिसको SBI इन्वेस्ट करेगा इस FBA में तो कह सकते हैं कि हो सकता है कि future में अच्छ करने के लिए रखाया थे कि SBI set to invest 1760 करोड रुपए इन येस बैंक आई पी ओ इसको थोड़ा समझ बड़ा कर देता हूं तो इस तरह से इंवेस्टमेंट होने वाला है तो काफी बड़ा इंवेस्टमेंट येस SBI भी करने वाला है इसके FPU में हाला कि कहा गया है ठीकि जो दूबी चीज है वह आप समझ जाहिए कि इसमें इंवेस्ट करना आपके लिए फायदेमंद है क्या नहीं है वह आप देखकर इसमें इंवेस्ट की है धन्यबाद सौटकर इंडिया नीच की तरब से भारत माता की जाए